दोस्तों, ये आदमी अपने ही बच्चे को डीमंस के हाथों बेच देता है ताकि ये इस दुनिया पे राज कर सके। हेलो दोस्तों, आज हम एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं dororo एनिमे की, तो बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं। शुरुआत होती है और हम एक गांव को देखते हैं जहां पर बारिश हो रही होती है। तब हमें एक औरत के चीखने की आवाज आती है। वो बच्चे को जन्म देने वाली थी और वहां घर के बाहर उसका पति होता है। तब हमें पता चलता है कि वह दोनों इस गाँव के राजा और महारानी हैं। और तब हमें राजा को दिखाया जाता है जो पास्ट में एक मंदिर में जाता है और उस मंदिर का नाम हॉल ऑफ हेल होता है। उस मंदिर में जाकर वहाँ का पुजारी हमें राजा का नाम डाइगो बताता है। वह डाइगो से कहता है कि जो भी यहाँ पर आता है वह अपना मन बनाकर यहाँ आता है कि वो बुद्धा और भगवान को ना मानकर शैतान को मानेगा, और मुझे पता है मैं तुम्हें ये करने से नहीं रोक पाऊंगा, पर मेरी बात आखिरी बार सुन लो, अगर तुम भगवान को ना मानकर शैतान को पूजोगे तो तुम उसके बाद इंसान नहीं रहोगे और तुम्हारे लिए नर्क के दरवाजे खुल जाएंगे। जिस पर डाइगो कहता है कि मैं पहले से ही नर्क में जी रहा हूँ, और फिर पुजारी पीछे भागने लगता है, पर डाइगो उसे पीछे से तलवार से मार देता है। मरते मरते पुजारी डाइगो से कहता है, मुझे मारने के लिए शुक्रिया, जैसे कि तुमने कहा कि ये जगह एक नर्क है तो मुझे इस बात का डर था कहीं मैं बुद्धा के ऊपर शक करने ना लग जाऊं, तुम भी शैतान से दूर रहना। तब डाइगो कहता है, अब बहुत देर हो चुकी है। इसके बाद डाइगो रिचुअल करने लगता है और वो उस शैतान से कहता है, मैंने भगवान को मानना बंद कर दिया है और मैं तुम्हारे साथ एक सौदा करना चाहता हूँ, बदले में जो भी मुझसे मांगोगे वो मैं तुम्हें दूंगा। और तभी वहां पर जोरों से डाइगो पर एक बिजली गिरती है और फिर हमें प्रेजेंट में दिखाया जाता है जहां पर महारानी का बच्चा हो जाता है और तब उस बच्चे पर भी बिजली गिरती है। इसके बाद डाइगो उस कमरे में जाता है और जब उस बच्चे को देखता है तो उसके शरीर पर चमड़ी और उसकी आंखें नहीं होती। और तभी एक सर्वेंट बताती है, इसके पैदा होते ही इस पर बिजली गिरी, पता नहीं कैसे पर यह अभी भी जिंदा है। और तब डाइगो को दिखाया जाता है जिससे याद आता है कि उसने शैतान से सौदा किया था। इतने में महारानी कहती है, चाहे कुछ भी हो जाए ये हमारा बच्चा है और हम इससे प्यार करेंगे। तब डाइगो कहता है कि अब मेरा सपना पूरा होगा। इस पर महारानी कहती है कि कैसा सपना? तो डाइगो बताता है कि उसने शैतान के साथ एक सौदा किया था और वो उस बच्चे को सेविका को दे देता है और वो उस बच्चे को लेके वहां से बाहर आ जाती है। और अब डाइगो कहता है कि वो वैसे भी मरने वाला है तो रोना धोना बंद करो और अब तुम दूसरे बच्चे की तैयारी करो जो राज्यों का राजा बनेगा। तब डाइगो की नज़र बुद्ध की मूर्ति पर जाती है। तब एक और सेविका उससे कहती है कि जब यहाँ पर बिजली गिरी तो उसने बच्चे को बचाया और अपना बलिदान दिया। और इसके बाद हम उसी सेविका को देखते हैं जो उस बच्चे को ले जा रही होती है और उस बच्चे से कह रही होती है, क्या तुम जीना चाहते हो? और फिर वो उसे नदी में फेंकने वाली होती है, पर फिर वो सोचती है क्या इसे जीना चाहिए, और उसे एक नाव दिखती है और फिर वो उसे उस नाव में छोड़ देती है।
और तब उस सेविका के पीछे एक दानव आता है और वो उसको वहीं पे खा लेता है। और इसके बाद उस दानव के बगल में हम एक अंधे आदमी को देखते हैं और वो बूढ़ा होता है, पर वो हल्का हल्का उस शैतान को देख पा रहा था। और तब वो कहता है कि आसपास कोई शैतान है और इतने में वो शैतान उस पर हमला कर देता है, पर वो बूढ़ा आदमी अपनी तलवार निकालता है और उस शैतान के दो टुकड़े कर देता है। और तब उस छोटे बच्चे को देखता है और उसे देखकर कहता है कि ये ना तो इंसान है और ना ही शैतान, पर इसमें से श्रापित यानी कर्स्ट होने की स्मेल आ रही है। और इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि वो राज्य फिर से हरा भरा हो गया और दूसरी तरफ वो छोटा बच्चा कहाँ गया ये कोई नहीं जानता। इसके बाद हमें 16 साल बाद दिखाया जाता है जहाँ पर कहीं ना कहीं अभी भी युद्ध चल रहा होता है। और तब हमें एक आदमी को दिखाया जाता है जो प्रे कर रहा होता है और तब वो अपने सामने एक आदमी को देखता है और उसके पास जाता है और कहता है कि तुम तो वही डॉक्टर हो ना जो मरे हुए को नकली अंग लगाता है और तुम्हारा नाम झुकाई है। जिस पर झुकाई कहता है कि इन्हें फेंकने से अच्छा है कि इन्हें नई लगा दूं। इसके बाद हमें एनिमे के मेन कैरेक्टर dororo को दिखाया जाता है जो एक छोटा बच्चा होता है। फिर वो एक बाजार में कुछ सामान बेच रहा होता है और तब वहाँ एक आदमी आता है और dororo को कहता है कि मैंने तुम्हें ढूंढ लिया और कहता है कि ये सामान मेरा है। जिस पर dororo कहता है कि तुम्हारे पास क्या सबूत है कि तुम्हारा है। तब वह बताता है तुमने हमें कहा था कि तुम भूखे हो तो हमने तुम्हें तुम्हारी चीज को देखने के लिए कहा था। और वो कहता है कि तुम इसके लिए मुझे पैसे दोगे। इस पर dororo कहता है कि तुम लोग एक बच्चे से बेवकूफ बन गए, तुम्हें मुझसे कुछ सीखना चाहिए। इसके बाद वो आदमी dororo को मारने वाला होता है, पर dororo उसके ऊपर एक गमला फेंक देता है और वहां से भाग जाता है। और वो आदमी और उसके साथ दो और आदमी होते हैं जो dororo का पीछा करते हैं। और तब हमें एक और आदमी को दिखाया जाता है जो उस जगह से जा रहा होता है और तब एक बच्चा नीचे फिसल जाता है, पर वो आदमी उसे बचा लेता है और वहां से चला जाता है। और इसके बाद हम उन तीनों आदमी को देखते हैं जो dororo को ढूंढ रहे होते हैं। तब dororo उन पर कीचड़ फेंक देता है और कहता है कि इससे अपना मुंह साफ करो और वहां से भाग जाता है। फिर हमें dororo को एक पुल के नीचे दिखाया जाता है जो शैतानी करके खुश हो रहा होता है। तब वहाँ एक डॉग आता है तो dororo उसे कहता है कि क्या तुम्हें अपने माता पिता नहीं मिले, और कहता है क्या तुम्हें भूख लगी है। और dororo एक मछली निकालता है, पर वो उस मछली को उस डॉग को नहीं देता और कहता है कि तुम्हें अपना खाना खुद ढूंढना चाहिए। और इतने में वो तीनों आदमी वहां पर पहुंच जाते हैं और वो उस कुत्ते को उठा देते हैं और dororo से कहते हैं क्या ये तुम्हारा है, तो मैं तुम्हारी गलती के लिए इसे सजा दूंगा, तुमने जो कहा था वो करो। और फिर हम देखते हैं कि वो तीनों dororo को मार रहे होते हैं और कुछ देर बाद dororo को मारने पीटने के बाद dororo से कहते हैं कि तुम अपना चेहरा अब यहाँ पर मत दिखाना, जिस पर dororo उसकी आंख पर एक पत्थर से मारता है, जिस पर उससे और गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि आज मैं तुम्हें मार ही दूंगा।
और अब वो dororo को नदी में डुबाने लगते हैं। तब वो देखते हैं कि उस पुल पर तो वही आदमी खड़ा होता है और वो आगे को देख रहा होता है, जिसे देखकर वो कहते हैं कि इसका चेहरा डॉल की तरह लग रहा है और ये कहाँ पर देख रहा है। और वो उस आदमी को कहते हैं कि तुम्हारी क्या प्रॉब्लम है, इस बच्चे के साथ हम जो भी कर रहे हैं ये इसी के लायक है। तब वो अपनी तलवार को हाथ लगाता है और इतने में dororo कहता है वो हमें नहीं देख रहा, ऐसा लग रहा है कि ये हमारे पीछे देख रहा है। तब हमें दिखाया जाता है कि वो आदमी अंधा होता है और नीचे हम देखते हैं कि नदी में कुछ उनकी तरफ आ रही होती है। तो वो आदमी कहता है कि क्या ये बस कुछ कचरा है, पर वो एक दानव होता है और वो नदी से बाहर आता है और उस आदमी को खा लेता है, जिसे देखकर बाकी भी वहाँ से भागने लगते हैं, पर वो उन दोनों को भी खा लेता है और वो dororo को भी खाने वाला होता है। उतने में ऊपर से वो आदमी आता है और उसके हाथ काट देता है और dororo को बचाने के बाद वो खुद उस डीमन से फाइट करने लगता है। और फाइट में हम देखते हैं कि कुछ देर बाद वो आदमी अपने आर्म्स को अपने से अलग कर देता है और उसके साथ उसकी दो तलवारें निकलती हैं, जिससे वो उस पुल को काटकर नदी में गिरा देता है और उस पुल के साथ ही वो दानव भी नदी में चला जाता है। और तब dororo उसके हाथों को उसके पास ले आता है और उनको उसके शरीर में लगा देता है और कहता है कि क्या ये तुम्हारा चेहरा, आंखें, कान सब नकली हैं? क्या तुम मुझे उन नकली कानों से सुन सकते हो? पर तभी आदमी कांपने लगता है और उसका मास्क नीचे गिर जाता है और तब हम देखते हैं कि उसके चेहरे पे चमड़ी नहीं होती, पर थोड़ी देर बाद उसके चेहरे पर चमड़ी आ जाती है। और पता है यही राजा का पहला बच्चा होता है। और फिर हमें डाइगो को दिखाया जाता है और तब वहाँ पर बिजली गिरती है और डाइगो परेशान हो जाता है और वो अपने माथे के निशान पर हाथ लगाता है। ये निशान उसे उस शैतान के साथ सौदा करने के लिए मिला था और इसके बाद उस मंदिर में वापस जाता है और वहां जाकर देखता है कि एक शैतान की मूर्ति के दो टुकड़े होते हैं। तब उस राज्यों में तूफान आने लगता है और इसके बाद हमें महारानी और उसके दूसरे बच्चे को दिखाया जाता है। तब वो बच्चा शिकार करके आ रहा होता है और वो महारानी से कहता है, मैंने इसे मारा है और मैं आपको इसके लिए पकाऊंगा। महारानी उसे शाबाशी देती है, पर मौसम का हाल देखकर महारानी कहती है कि आज मौसम वैसा ही है जब मेरा पहला बच्चा हुआ था। और फिर उसी मूर्ति की तरफ देखती है और इसके बाद हम बहुत सारी लाशों को देखते हैं जहां पर झुकाई भी होता है जो एक बॉडी को मास्क लगा रहा होता है। और इसके बाद हमें dororo को दिखाया जाता है जो उसे देख के हैरान होता है और वो बोलता है कि तुम्हारे चेहरे को क्या हुआ और तुम क्या हो, क्या तुम इंसान हो भी? पर लड़का बिल्कुल शांत रहता है, वो कुछ भी नहीं बोलता। और इसी के साथ dororo का फर्स्ट एपिसोड यहीं पे एंड होता है। पर अब आगे उस बिना आंख और बिना स्किन वाले लड़के के साथ क्या होगा ये हम जानेंगे आगे के एपिसोड्स में। तो आज का एनिमे एक्सप्लेनेशन अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और नेक्स्ट एपिसोड के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना और एक कमेंट भी जरूर छोड़ के जाना। और अभी एंड स्क्रीन पे आपको dororo के आगे के एपिसोड्स या फिर और भी एनिमे दिख रहे होंगे, उसको भी जरूर देखना। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।